हेलो ब्यूटीफुल सोल, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सभी बहुत अच्छे हैं, खुश हैं, पॉजिटिव हैं। सबसे इम्पोर्टेंट कि आप सभी बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं। आज मैं बहुत ही ख़ास टेक्निक लेके आई हूँ जो सबकी फेवरेट होने वाली है और ये नंबर अपने आप में एक रहस्यमय नंबर है जिसे ब्रह्मांड का सीक्रेट नंबर कहा जाता है। ब्रह्मांड की चाबी से इसे संबोधित किया जाता है कि ये नंबर ब्रह्मांड की चाबी है। अगर इस नंबर का रहस्य कोई जान गया तो उसे ब्रह्मांड की चाबी मिल सकती है और जो खजाना है ना वो आपके हाथ लग सकता है। आप जो भी चाहें वो मैनिफेस्ट करें, जो भी चाहें वो अट्रैक्ट करें। बस आपको इतना करना है कि इस नंबर के एनर्जी को हमेशा पकड़ के रखना है। और उसे आप कैसे पकड़ के रख सकते हैं, तो इस नंबर से रिलेटेड आप या तो कोई भी टेक्निक करते रहिए, जिसमें सबसे पहली टेक्निक तो यही है 369 वाली, जिसे हम मोस्ट फेवरेट मानते हैं, सभी लोग मानते हैं, सिर्फ मैं ही नहीं। ये टेक्निक सबकी फेवरेट टेक्निक है। और इस टेक्निक की सबसे ख़ास बात ये है कि जैसे हम अदर टेक्निक्स में बोलते हैं ना कि पहले आप छोटी विश से स्टार्ट करें, क्योंकि पहले ही आप बड़ी सी चीज़ मांग देते हैं तो थोड़ी सी कन्फ्यूजन होती है यूनिवर्स को कि क्या आप उसके लायक हैं या नहीं हैं। लेकिन बात करें हम 369 टेक्निक की, तो इस manifestation में आप कितनी भी बड़ी विश फर्स्ट टाइम में ही ले सकते हैं, क्योंकि इसमें आपको टाइम देना पड़ता है। जी हाँ, क्योंकि बाकी टेक्निक की तरह ये 3 दिन, 5 दिन, 2 दिन, 11 दिन, इतने दिनों में ख़त्म होने वाली नहीं है। इस टेक्निक को या तो आप 30 दिनों तक करेंगे या फिर 45 दिनों तक करेंगे, क्योंकि हमें इस टेक्निक के अंदर 3 का पावर डालना होता है, 3 की एनर्जी डालनी होती है। इसलिए आप लगातार इसे 30 दिनों तक करेंगे या फिर आपको लगता है कि आपकी विश बहुत ज़्यादा बड़ी है तो आप 45 दिनों तक कर सकते हैं। तो जब भी हम कुछ बोलते हैं, आपने हर किसी से सुना होगा, जो भी आपको Law of Attraction के बारे में जानकारी देता है वो ज़रूर बताता होगा कि एनर्जी किस तरह से काम करती है। हम जो बोलते हैं, हम जो सोचते हैं, हम वही अपनी लाइफ में अट्रैक्ट करते हैं। तो अगर हम नेगेटिव सोचते हैं, बुरा सोचते हैं, बुरा बोलते हैं, बुरा फील करते हैं, तो ऑब्वियसली हम अपनी लाइफ में नेगेटिविटी, बुरी चीज़ें ही आकर्षित करते हैं। अब उसी जगह पे अगर हम अच्छा सोचते हैं, अच्छा बोलते हैं और पॉजिटिविटी से भरे हुए होते हैं, तो हम अपनी लाइफ में पॉजिटिव चीज़ों को आकर्षित करते हैं, क्योंकि हम जो बोलते हैं वो कहीं और नहीं जाता, हमारे आसपास रह के एक पॉजिटिव वाइब्रेशन क्रिएट करता है। उसी तरह अगर हम नेगेटिव बोलते हैं तो वो बातें भी हमारे आसपास ही मौजूद रहती हैं। बहुत सारी एनर्जी है इस दुनिया में जिसे हम देख नहीं सकते क्योंकि हम थ्री में हैं, हमारे पास एक शरीर है और जो एनर्जीज़ हैं, जो पॉजिटिव शक्तियाँ हैं या नेगेटिव शक्तियाँ हैं, उनके पास शरीर नहीं है, वो सूक्ष्म है, इसलिए वो हमें देख भी सकती हैं, सुन भी सकती हैं और हमारी हेल्प भी कर सकती हैं। लेकिन हम अपनी बात करें तो ना हम उन्हें सुन सकते हैं, ना उन्हें देख सकते हैं और ना ही उन्हें गाइड कर सकते हैं। होता क्या है कि जो शक्तियाँ हमारे आसपास होती हैं, हम जो भी बोलते हैं वो लोग उसके ऊपर काम करना स्टार्ट कर देती हैं। इसीलिए चाहे मैं हूँ या कोई और हो, कोई भी और चैनल हो अदर, जिस पे लोग गाइड करते हैं कि आप हमेशा पॉजिटिव बोलिए, पॉजिटिव सोचिए। अगर इसके साथ साथ आप पॉजिटिविटी के साथ पॉजिटिव कुछ वर्ड लिखना शुरू कर दें तो आप जो मिरेकल अपनी लाइफ में चाहते हैं उससे कई गुना अधिक अट्रैक्ट कर सकते हैं। बस ये ये बातें बहुत छोटी लग रही हैं सुनने में, बोलने में भी, लेकिन अगर आप इसे अपनाते हैं अपनी लाइफ में तो आप देखेंगे कि इन छोटी-छोटी बातों से आपकी लाइफ में बहुत बड़े-बड़े मिरेकल हो रहे हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कि इस टेक्निक को करना कैसे है। बस जो भी मैंने समझाया इसको ध्यान में रखिएगा कि आप 30 दिनों तक या 45 दिनों तक, मैंने भी ये टेक्निक किया था किसी विश के लिए और वो विश मैनिफेस्ट भी हुई। सो काम करती है ये टेक्निक, बहुत मैजिकल काम करती है। बस आपको कोई भी टेक्निक करते हैं तो पूरा इसके ऊपर भरोसा रखना है कि हाँ, ये टेक्निक मेरे लिए हंड्रेड परसेंट वर्क कर रही है। ऐसा भी नहीं सोचना है कि काम करेगी, आपको सोचना है कि ये मेरे लिए काम कर रही है और बहुत ही मैजिकल तरीके से काम कर रही है। तो आपको क्या करना है, इस टेक्निक को करने से पहले आप दो से तीन मिनट तक लंबी गहरी सांस ज़रूर लीजिएगा। तो जैसा कि मैंने पहले भी बहुत सारे वीडियो में आप सभी से बताया है कि हम डीप ब्रीथिंग करते हैं, इनहेल, थोड़ी देर के लिए होल्ड और एक्सहेल। तो इससे क्या होता है, हम पूरी तरह से पॉजिटिव हो जाते हैं और किसी भी पॉजिटिव चीज़ के लिए अच्छी तरह से तैयार हो जाते हैं, प्रिपेयर हो जाते हैं। तो जबकि आपने ऐसा कर लिया, अब ये आपको शुरुआत कब करना है, तो morning से आपको शुरू करना है। जब आपकी आँख खुलती है, अपने पास ही आप अपना डायरी और पेन रखे रहिए। अगर पेन का कलर पूछेंगे तो ब्लू कलर का पेन रख लीजिए, इनफ है। और डायरी ले लीजिए। डायरी आपकी पर्सनल होनी चाहिए, आप किसी और की डायरी या कॉपी में नहीं लिखेंगे ताकि आपका ये manifestation पूरी होने से पहले ही लोग देख लें, पढ़ लें, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो आप सोने से पहले अपने पास डायरी और पेन ज़रूर रख लेंगे। अब morning में जैसे ही आपकी आँख खुलती है, आप बेड के ऊपर ही अपना डायरी उठाइए, पेन लीजिए और अपने विश को प्रेजेंट में लिख डालिए। कैसे? जैसे मैं हर वीडियो में बताती हूँ, मैंने बहुत सारे वीडियो में अफर्मेशन बताई है। जैसे कि आप अगर अभी बहुत ज़्यादा नेगेटिव फील कर रहे हैं तो आप इसका उल्टा लिखेंगे कि मैं बहुत खुश हूँ और बहुत पॉजिटिव फील कर रहा हूँ। Thank you universe. अब ज़रूरी नहीं है कि आप यूनिवर्स ही लिखेंगे, आप थैंक यू एंजल्स लिख सकते हैं, थैंक यू शिव जी लिख सकते हैं, थैंक यू कृष्णा जी लिख सकते हैं, थैंक यू जीसस लिख सकते हैं, थैंक यू अल्लाह लिख सकते हैं, थैंक यू वाहे गुरु लिख सकते हैं। आप जिसे भी मानते हैं उस एनर्जी का नाम लिख सकते हैं। अगर आप किसी को नहीं मानते तो सिंपली थैंक यू लिख के छोड़ सकते हैं। क्योंकि हम 369 टेक्निक कर रहे हैं, इसलिए morning में हम अपनी अफर्मेशन को, अपनी विश को सिर्फ थ्री टाइम लिखेंगे, यानी सिर्फ तीन बार लिखेंगे। तीन बार लिखने के बाद हम सत्रह सेकंड के लिए गिनती करके आपको सत्रह सेकंड ही इसको देना है और सत्रह सेकंड तक आपको सिर्फ वही विजुलाइज करना है, वही सोचना है जो आपने अपनी डायरी में लिखा है। तो अगर आपने लिखा है कि मैं बहुत खुश हूँ और बहुत पॉजिटिव फील कर रहा हूँ या कर रही हूँ, तो वही चीज़ें आप आँखों को बंद करके सत्रह सेकंड तक सोचेंगे कि हाँ, मैं अभी बहुत खुश हूँ, बहुत अच्छा फील कर रहा हूँ, पॉजिटिव फील कर रहा हूँ। और इसके दौरान आपको पता भी चल जाता है कि आपकी विश मैनिफेस्ट होगी या नहीं। अगर आप विजुलाइज़ करते हैं और आपके फेस पे हल्की सी स्माइल आ जाती है, क्योंकि हमें हमारी विश मिलती है तो हम खुश होते ही हैं, चाहे हम किसी भी हालत में रहें। अगर हमारी वो विश मैनिफेस्ट हो गई तो हम ज़रूर हंसेंगे, हमारे फेस पे ज़रूर स्माइल आएगी और बिल्कुल उसी पॉजिटिविटी के साथ, उतनी ही खुशी के साथ आप उसे फील कर रहे हैं। यानी जब आप विजुलाइज़ कर रहे हैं, सोच रहे हैं, ध्यान कर रहे हैं उसका और आपके फेस पे हल्की सी स्माइल आ रही है, तो आप समझ लीजिए कि आपकी ये विश पूरी होने से कोई रोक ही नहीं सकता। अगर आपकी सिचुएशन कुछ ज़्यादा नेगेटिव है, आपको पहले दिन ऐसा नहीं महसूस हुआ, आपके फेस पे स्माइल नहीं आई, दूसरे दिन आएगी, तीसरे दिन आएगी, लेकिन आएगी ज़रूर। और जब भी ऐसा होना शुरू हो जाए तो आप समझ लीजिए कि अब आपकी विश मैनिफेस्ट होने से कोई रोक नहीं सकता है। तो जैसा कि मैंने बताया, आप morning में तीन बार अपनी विश को लिखेंगे। अगर आपकी अफर्मेशन लंबी है तो दो लाइन में अटेगी, अगर छोटी सी है, शॉर्ट है, तो वो एक ही लाइन में अट सकती है। तो आपको तीन लाइन में अपनी विश लिख लेनी है सुबह में।
सत्रह सेकंड तक उसे अपनी कॉपी को बंद करके विजुलाइज़ कर लेना है और उसके बाद उसे अपने तकिए के नीचे रख देना है। अब अगर आपके घर में बहुत सारे बच्चे हैं या कोई भी आपको डर है कि कोई भी आपकी डायरी देख सकता है और आपकी विश को पूरी होने से पहले ही पढ़ सकता है, तो बिल्कुल आप तकिया के नीचे नहीं रखेंगे, ऐसी जगह पे रखेंगे जहाँ किसी का हाथ ना लगे, किसी की नज़र ना पड़े। अब दोबारा से आपको दोपहर के टाइम डायरी और पेन लेना है और फिर से अपनी विश को सिक्स टाइम लिखना है, यानी दोपहर में आपको सेम विश छः बार लिखनी है। छः बार लिखने के बाद फिर से आपको सत्रह सेकंड तक अपनी कॉपी या डायरी को बंद करके अपने सीने से भी आप उसे लगा सकते हैं या अपने हाथों में रख सकते हैं और उसे वैसे ही एनर्जी देना है और विजुलाइज़ करना है कि आपकी विश मैनिफेस्ट हो गई है। जैसा कि आपने सुबह में सोचा था कि मैं बहुत खुश हूँ, हैप्पी हूँ, बहुत पॉजिटिव फील कर रही हूँ, अब आगे आप दोपहर में सत्रह सेकंड ये सोचेंगे कि मैं इसलिए खुश हूँ कि मेरे परिवार में हर सदस्य खुश है। आप हर किसी से जुड़े हुए हैं, तो जब तक सभी लोग खुश नहीं रहेंगे आप भी खुश नहीं रहेंगे। इसलिए आप जब विजुलाइज़ करते हो तो विस्तार से करो। ऐसा सोचो कि मेरे घर में हर तरफ से खुशखबरी आ रही है और मेरे साथ साथ मेरी पूरी फैमिली खुश हो रही है। अब दोपहर के टाइम सत्रह सेकंड तक आपको ऐसा ही सोचना है। ऐसा सोचने के बाद फिर से अपनी डायरी को जहां आपने सेफ रखा था वहीं रख देना है। अब आया लास्ट और रात की बारी। अब रात में यानी नाइट में आपको सारा काम करके खाना पीना खा के बस सोना है। जब अल्फ़ाबेट में इंसान जाता है, मतलब थोड़ी थोड़ी हमें नींद आती रहती है और नींद नहीं भी आती रहती है क्योंकि हमें कुछ ना कुछ करना होता है। उस समय पे जब आप सोने वाले हो तब अपनी डायरी उठाओ और अपनी विश को नाइन टाइम लिखना है। यानी आपने जो विश सुबह में तीन बार लिखा, दोपहर में छः बार लिखा, सेम विश रात में आपको नौ बार लिखना है। नौ बार लिखने के बाद आगे का प्रोसेस आप सोचेंगे। अब ज़रूरी नहीं है कि पॉजिटिविटी के लिए ही आप हेल्थ भी मैनिफेस्ट कर सकते हैं, जॉब मैनिफेस्ट कर सकते हैं, आप सेल्फ लव मैनिफेस्ट कर सकते हैं, अपनी ब्यूटी मैनिफेस्ट कर सकते हैं, ड्रीम जॉब, रिलेशनशिप, फ्रेंडशिप, आप जो चीज़ मनी अट्रैक्ट करना चाहते हैं आप हर कुछ इस टेक्निक से अट्रैक्ट कर सकते हैं। अब आपको देखना है कि आपको क्या चाहिए तो उसी अकॉर्डिंग आप विजुलाइज़ करेंगे। आप ब्यूटी अट्रैक्ट कर रहे हैं तो आप ऐसे ही देखेंगे कि मेरी खूबसूरती बढ़ती जा रही है, मेरे बाल लंबे हो गए हैं, मेरा स्किन बहुत ग्लोइंग हो गया है। और कभी भी अपने कलर को जज नहीं करना है, आप जैसे हैं बहुत अमेजिंग है अपने आप में, क्योंकि परमात्मा की बनाई हर चीज़ बहुत मैजिकल, बहुत ब्यूटीफुल होती है। इसलिए कभी भी अपने आप को जज मत कीजिएगा कि मैं तो उनसे ख़राब हूँ। आप अलग हैं और आप हर किसी से बेटर हैं। आप जैसे हैं बहुत अच्छे हैं। तो बिल्कुल इसी तरह से आप जो चीज़ मैनिफेस्ट करना चाहते हैं उसे प्रेजेंट में लिखेंगे और सुबह में तीन बार लिखना है, दोपहर में छः बार लिखना है, रात में नौ बार लिखना है। रात में लिखने के बाद आपको उसी के ऊपर सोना है, यानी अपने तकिए के नीचे ही डायरी को रखना है। इससे दो तरह की टेक्निक हो जाती है, आपको पता नहीं है। इससे आप पिलो टेक्निक भी कर लेते हो और 369 वाली टेक्निक भी कर लेते हो। इससे आप विजुलाइज भी कर लेते हो और इससे आप स्क्रिप्टिंग भी कर लेते हो। तो इतनी पावरफुल टेक्निक आप जिस विश के लिए लगाएंगे वो विश जैसे आ, क्या बोलूँ मैं, बहुत फास्ट कौन सी चीज़ आती है, जैसे जैसे रॉकेट, मतलब उतनी फास्ट आपकी विश आएगी, आपको पता नहीं चलेगा कि आपकी विश मैनिफेस्ट हो रही है। अचानक से आप देखेंगे कि आपकी विश मैनिफेस्ट हो गई है। कहने का मतलब ये है कि ये टेक्निक जिस तरह से आपके विश को आपकी ज़िंदगी में लाती है वो अपने आप में मैजिक है। अब इसके साथ साथ मैं एक और चीज़ बताऊंगी जो किसी ने नहीं बताया होगा आप सबसे। आप जब ये टेक्निक करते हैं और अपने विश लिखते हैं यानी अफर्मेशन बनाते हैं, अगर आप अपने अफर्मेशन के बाद या पहले जब थैंक यू लिखते हैं तो थैंक यू के पहले या थैंक यू के बाद आप एक वर्ड लिख देते हैं यानी मैजिक लिख देते हैं तो आपकी विश बिल्कुल जादू की तरह आपके पास आएगी। जैसे आपने लिखा, मैं बहुत पॉजिटिव हूँ, बहुत खुश हूँ, मैजिक, थैंक यू. क्योंकि आपको पता है या नहीं है, अगर है तो कोई बात ही नहीं है, बहुत अच्छी बात है। अगर नहीं है तो बता दूं कि जो हम लिखते हैं, जो शब्द हम डालते हैं विश में, जो डायरी में लिख रहे हैं, उसकी एनर्जी होती है। अब आपने मैजिक लिखा तो उस विश के अंदर एक मैजिक क्रिएट होगा। अगर आपको अच्छा लगे तो ऐड कर लीजिएगा, अदरवाइज़ जैसे सिंपल सभी लोग करते हैं वैसे आप भी कर सकते हैं। अगर कोई डाउट रह गया हो तो प्लीज़ कमेंट करके पूछ लीजिएगा। वैसे तो मैंने सब कुछ बता दिया है। पेन आपको ब्लू कलर का यूज़ करना है, रेड भी यूज़ कर सकते हैं। आपको डायरी यूज़ करनी है, अगर प्लेन पेपर हो तो भी अच्छा, अगर लाइन वाली है तो भी अच्छा, कोई मैटर नहीं है। बस आपको अपने ऊपर ध्यान देना है कि आपका जो सोच है ना वो नेगेटिव ना हो, बाकी सारी चीज़ें वैसे ही होंगी जैसे आप चाहते हो। आपको कितने दिनों तक करना है तो लगातार तीस दिनों तक करना है, पीरियड्स में करना है। जी हाँ, ये कोई पूजा नहीं है, आप पीरियड्स में कर सकते हैं।
कुछ लोग ऐसे भी हो सकते हैं जिनका किसी न किसी रीज़न से बीच में ही छूट जाए, एक दिन गैप हो जाए तो क्या करें? फिर से शुरू करें, आपको फिर से तीस दिन या पैंतालीस दिन करना पड़ेगा। इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है कि आप कुछ और कर लें। तो अब मुझे नहीं लगता कि कोई भी डाउट रह गया है। फिर भी अगर आप लोगों के मन में कुछ भी ऐसा आए तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा या फिर इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो करके आप हर सवाल कर सकते हैं या फिर अपनी बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम, हर सीक्रेट शेयर कर सकते हैं। वहाँ पे मैं आपको आंसर करती हूँ। अच्छा ये टेक्निक इतनी पावरफुल है कि कुछ लोगों के विश तीस दिन के अंदर ही मैनिफेस्ट हो जाती है तो क्या करें? आपको कंटिन्यू ये टेक्निक करना है, आपकी विश मैनिफेस्ट हो या ना हो। जिन लोगों की विश टेक्निक पूरी करने के बाद मैनिफेस्ट होती है, वो भी यही पूछेंगे कि हम इस पन्ने का क्या करें जिस पे हमने ये लिखा है। कुछ नहीं करना है, सिंपल सा या तो रख लेना है या फिर उसे जला के और उसके राख को कहीं फेंक देना है, उड़ा देना है, या फिर उस पन्ने को आप फाड़ के ज़मीन के अंदर पौधे के जड़ में डाल सकते हैं। आप जो चाहे वो करें, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ एनर्जी वर्क करती है, उसका आप कोई वैल्यू नहीं रह जाएगा जब आपकी विश आपके पास आ जाएगी। एंड अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा और अपने खूबसूरत हाथों को ज़्यादा लेज़ी मत बनाइए, लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप में शेयर कीजिएगा। अगर आपको किसी भी तरह की वीडियो चाहिए तो उसके लिए आप मुझसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं। दो से चार दिन के अंदर आपको वीडियो मिल जाती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सभी खुद से बहुत सारा प्यार कीजिए, क्योंकि सेल्फ लव से ही हमारी हर विश मैनिफेस्ट होती है। खुश रहिए, पॉजिटिव रहिए, नीडी लोगों की हेल्प करते रहिए। God bless you and thanks for watching. Love you all. Bye.